अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? होपफुली सब ठीक होंगे, हम भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक ठाक हैं। तो यहाँ पे जी हम तैयार हो रहे थे mall road जाने के लिए। हमने एक्चुअली प्लान किया था कि आज ना कश्मीर पॉइंट चलेंगे और वहाँ पे ना joy land न्यू ओपन हुआ है। तो हमने सोचा कि चलो थोड़ी देर joy land रुकेंगे, वहाँ पे बच्चों ने जो झूले वगैरह लेने होंगे वो ले लेंगे और उसके बाद जो है ना वो mall road चलेंगे। कुछ शॉपिंग का सोचा था कि एंड पे करेंगे ना, तो वो चीज़ें वगैरह लेने हमने कहा चलो आज चलते हैं। तो बच्चे यहाँ पे रेडी हो गए थे और मोस्टली तो हम लोगों ने जब जाना होता है ना तो मॉर्निंग में ही जाते हैं, लेकिन आज ना बस सारा दिन आ, मैंने मशीन लगाई, कपड़े वगैरह वॉश किए, तो इसलिए ना अब तकरीबन शाम हो गई थी, साढ़े तीन बजे का टाइम था जब हम घर से निकले। तो यहाँ पे हम घर से निकल आए थे। Manahil Arfa तो बहुत एक्साइटेड थी, आगे आगे जा रही थी, मैंने हुदा को उठाया हुआ था। तो बस सोचा कि चलो अब ये जो थोड़ी बहुत शॉपिंग है वो भी हो जाए, उसके बाद पैकिंग भी कर लें। तो काम इतने ज़्यादा हैं आजकल, आजकल बहुत ज़्यादा काम का बर्डन है। ये है कि ये वाला घर वाइंड अप करना है और पैकिंग वगैरह करनी है। और मेरा ये प्लान है कि मैंने जो है ना वो मरी से उधर जाना है पहले फैसलाबाद, तो फैसलाबाद जाना था, तो इसलिए हमने सोचा कि आज mall road पे ना डाइवो की टिकट वगैरह भी बुक करवा लेंगे, बल्कि टिकट्स वगैरह भी ले आएंगे ताकि कंफर्म हो कि कितने बजे जाना है और किस दिन जाना है ना। तो बस जी यहाँ पे हम लोग जा रहे थे, ये हम लोग झीका गली पहुँच गए थे। तो झीका गली में एंटर होते ही इतना सुकून फील हो रहा होता है, इतनी ठंडक, बहुत ज़्यादा। मरी का जो ठंडा तरीन इलाका है ना वो झीका गली है। बहुत ज़्यादा दरख्त हैं, घने घने से छाँव है वहाँ पे, अच्छा लगता है ना हमेशा वहाँ जाना। तो बस फिर झीका गली से आगे हम लोग जा रहे थे कश्मीर पॉइंट की तरफ। पहले सोचा कि कश्मीर पॉइंट चलते हैं, वहाँ पे थोड़ी देर रुक के उसके बाद फिर माल पे जाएंगे। वैसे भी mall road पे ना मोस्टली रात के टाइम पे ही रश होता है और वहाँ पे ज़्यादातर जो है ना वो रात को ही लोग निकलते हैं बाहर, डे टाइम में कोई नहीं आता वहाँ पे ज़्यादा। तो आजकल तो कोई इतना ख़ास रश नहीं था। हाँ, पेशावर की काफ़ी फैमिलीज़ आई हुई थी क्योंकि पेशावर में ना सैलाब वगैरह की वजह से छुट्टियाँ एक्सटेंड हो गई हैं, टेन सितंबर तक चली गई हैं ना छुट्टियाँ। तो इसलिए वहाँ पे जितनी भी फैमिलीज़ थी, आज तो जो रश था ना उस दिन वो सारा पेशावर के लोग पठानों का ही रश था, तो इसलिए और और इतना ज़्यादा नहीं था जितना आम तौर पे होता है रश। तो बस प्लान तो हमारा यही था कि फोर्टीन अगस्त के बाद आ जाएंगे, किसी दिन चक्कर लगा लेंगे, पर डिले होता होता फिर काफ़ी डिले हो गया। तो बस आजकल तो यही इस तरह से दिन गुजर रहे हैं, पैकिंग वगैरह में और तैयारी में।
दिल उदास उदास भी है और <laughs> अच्छा भी लग रहा है कि चलो बच्चे स्कूल जाना शुरू कर देंगे। अच्छा यहाँ पे ना जगह जगह पे वो जो चाय वाला है ना, एक बड़ा लड़का फ़ेमस हुआ था, उसने अपनी ब्रांड बना ली है चाय वाला के नाम से। बड़ा ही ज़बरदस्त यहाँ पे एक रेस्टोरेंट ओपन हुआ था, तो वहाँ पे उसकी एक पिक्चर लगी हुई थी पुरानी और एक लेटेस्ट पिक्चर लगी हुई थी। तो अच्छा बना लिया उसने, इतना फ़ेमस हो गया बस एक वीडियो से। चाय वाले की जो एक वीडियो बना के एक लड़की ने वायरल कर दी थी ना, यहाँ पे उसकी ब्रांड के नाम से एक रेस्टोरेंट ओपन हो गया। तो बस ये कश्मीर पॉइंट का रास्ता है। ये भी बड़ा ही ज़बरदस्त, जैसे जैसे आगे जाते जाएं, एंटर होते जाएं, क्योंकि कश्मीर पॉइंट बहुत टॉप पे है तो यहाँ पे ठंड भी ज़्यादा होती है। और जब भी यहाँ पे चले जाओ ना, बादल बादल से आए होते हैं, फोगी फोगी सा वेदर होता है यहाँ पे। ये है जी सफारी ट्रेन। सफारी ट्रेन में हम लोग बस एक दफ़ा ही बैठे थे, तो इतनी कोई ख़ास नहीं होती। बस ये होता है कि आपने ट्रेन में बैठना होता है और आपको पूरा जो है ना कश्मीर पॉइंट का एक राउंड लगवाते हैं, उधर से आपने व्यू देखना होता है। तो इसलिए बस एक ही दफ़ा बैठे थे, उसके बाद कभी बैठ नहीं बैठे। बस यहाँ पे हम लोग आगे थे कश्मीर पॉइंट। तो पहले हम लोग दूसरी तरफ गए थे जहाँ पे दूसरे झूले होते हैं। तो यहाँ पे हम लोग <clears throat> इसलिए आए थे क्योंकि यहाँ पे फ्राइज़ बहुत मज़े के होते हैं। हम स्पेशली हमने कहा कि चलो भूख बहुत लगी हुई है तो फ्राइज़ खाएंगे जाके। तो बस यहाँ पे बच्चे बैठ रहे थे, हुदा हुदा मैडम सोई रही सारे रास्ते। यहाँ पे पहुँचते हुदा की आंख खुल गई और <laughs> बालों का हाल देखे। ये जी हमने मंगवा लिए थे गर्मा गर्म फ्राइज़, बहुत मज़े के थे। और उसके बाद थोड़े बहुत जंपिंग वगैरह की बच्चों ने। और उस, हम ये जो दूसरा joy land है ना जो न्यू ओपन हुआ था, अभी हम इस टाइम पे वहाँ पहुँच गए हैं। ये भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत जगह है। यहाँ पे जो व्यू है ना बहुत ही अमेजिंग है। तो रास्ते से अरफान हुदा ने और अरफा ने ले ली कॉटन कैंडी। वहाँ से हमने चना चाट भी खाई थी और साथ में फ्राइज़ खा लिए। ये देखिए हर तरह के झूले यहाँ पे लगे हुए थे, जंपिंग भी और ये सारे। हुदा इतनी एक्साइटेड हो रही थी, इतनी एक्साइटेड हो रही थी यहाँ पे आके। <clears throat> ये बिल्कुल यहाँ पे न्यू ओपन हुआ है। यहाँ की स्पेशल जो चीज़ है वो बिरयानी है और साथ में चाय भी अच्छी होती है। और पहले ये नहीं था ना, अब यहाँ पे नया ही एक <laughs> शशका पॉइंट खुला है। बस उसके बाद हम इस तरफ थोड़ा सा आगे आए तो यहाँ पे एक पार्क है, ये तो पहले भी था लेकिन इस दफ़ा हम आए, हमने कहा चलो इस वाले पार्क में भी बच्चों को लेके चलते हैं, ये भी दिखा के लाते हैं। ये भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था, ब्यूटी बहुत ही, यहाँ पे इतने सारे फ्लावर्स थे, बहुत ज़्यादा फूल खिले हुए थे और जगह जगह लिखना लिखा हुआ था कि फूल तोड़ना सख्ती से मना है। और ये जो लाइन है ना यहाँ पे, इसको देख के हुदा इतनी खुश हुई, इतनी खुश हुई, वो इसको रियल समझ रही थी ना, डर नहीं रही थी, उसको हाथ लगा रही थी, लाइन लाइन। <laughs> अरफा बार बार के मैंने भी इसके ऊपर बैठना, मैं कहा नहीं अरफा आप बैठ के तो ये गिर ना जाए। हिरन भी थे और इस तरह से लाइन और बड़ा ही खूबसूरत सा पीकॉक भी बना था, उसके पास बच्चों ने बहुत सारी तस्वीरें भी खिंचवाई और इतनी प्यारी तस्वीरें आई हैं ना उसके पास जो बनाई बनवाई इन्होंने। तो यहाँ पे हुदा इशारे करी थी वापस उधर ही जाना है, उधर ही जाना है। तो हमने कहा कि चलो हुदा आगे चलते हैं, वहाँ पे जाके झूले वगैरह लेके देते हैं आपको। ये देखें जी कितना हसीन व्यू था। एक दफ़ा पहले भी हम यहाँ पे आए थे, इस दफ़ा में तो पहला चक्कर लगा है, पहले जब हम यहाँ पे रहते थे ना तब हमने इस पार्क में चक्कर लगाया था। तो बस manahil Arfa यहाँ पे स्लाइड वगैरह ले रही थी, हुदा को भी ले गोद में बिठा के ली उन्होंने एक दो दफ़ा। अरफा को तो थोड़ा सा भी तेज़ झूला दे दो, अरफा डरना शुरू हो जाती है। manahil Arfa का तो यहाँ पे इतना दिल लग गया, वो बस कहें कि यहाँ से कहीं जाना ही नहीं है, इधर ही रहें आप, इधर ही रहें। बच्चों को शौक़ होता है झूलों का, यही बच्चों का फ़न होता है। बस ये चाह रही थी कि हम इधर से कहीं ना जाएं। काफ़ी टाइम हमें इधर लग गया। जगह बहुत खूबसूरत थी, बड़े ही ज़बरदस्त व्यू। एंड पे बिल्कुल हम अकेले रह गए थे, बाकी सब लोग वापस चले गए थे। देखिए जी हुदा, डर भी लग रहा था कि चोट ना लग जाए। तो बस फिर हम वहाँ से वापस आने लग गए, वापस जा, जा रहे थे mall road की तरफ। ये देखिए कितना खूबसूरत पीकॉक था। यहाँ पे manahil Arfa ने काफ़ी पिक्स बनवाई और बड़ी प्यारी पिक्स आई इनकी सारी।
बस जहाँ पे भी चले जाओ, किसी भी पब्लिक प्लेस पे आप जिस दिन भी चले जाओ, वहाँ रश ही रश होता है। तो रास्ते में ना अब ये एक जगह आ गई है हाँ, जब हम जा रहे थे ना mall road की तरफ तो इस जगह पे एक मोंकी नज़र आ गया बच्चों को, बस उधर ही रुक गई हैं। <laughs> और ये देखे लोगों ने यहाँ पे कपड़े धो धो के फैलाए हुए हैं, यहाँ के जो लोग हैं रहने वाले उन्होंने। एक बड़ी प्यारी सी कॉटेज लगी मुझे। तकरीबन कश्मीर पॉइंट से mall road एक किलोमीटर का है रास्ता, तो ये एक पैदल का ही रास्ता है। यहाँ पे लोग मोस्टली इस ट्रैक पे पैदल जा रहे होते हैं। अच्छा जाना सीधा था और हुदा पता नहीं किस तरफ मुड़ना स्टार्ट हो गई। यहाँ पे हुदा नमाज़ पढ़ रही है बाबा के साथ। हुदा इतनी क्यूट लग रही थी माशाल्लाह नमाज़ पढ़ते हुए। फिर मैंने कहा मैं हुदा की वीडियो बना लूँ। यहाँ पे हम लोग नमाज़ के लिए रुके थे। ये मस्जिद है बिल्कुल mall road के स्टार्ट पे ना, बिल्कुल ठीक माशाल्लाह हुदा नमाज़ पढ़ रही थी। तो मैंने कहा चलो मैं जल्दी जल्दी हुदा की वीडियो बना लूँ। इतनी खूबसूरत मस्जिद और वो भी बड़ी अच्छी लोकेशन पे, लेकिन पता नहीं लोगों को क्यों एहतराम नहीं होता। पास से इतनी गाड़ियाँ गुजर रही थी जिन्होंने फुल लाउडली मतलब कि म्यूज़िक लगाया हुआ था इतनी ऊंची आवाज़ से, और मस्जिद का कोई एहतराम नहीं। इसी तरह से लोग गाड़ियों में गुजरते जा रहे थे। अच्छा ये जी एक होटल बन रहा है, इस होटल का जो फ्रेम स्ट्रक्चर है ना ये भी मेरे हस्बैंड ने बनवाया था। तो ये भी बड़ा ही एक ज़बरदस्त किस्म का होटल बन रहा है। यहाँ पे भी इन्होंने काम किया, तकरीबन एक साल इन्होंने इस जगह पे जॉब की थी लास्ट टाइम जब हम लोग आए थे। तो ये इसका पार्किंग एरिया है, कॉन्फ्रेंस हॉल है, हर स्विमिंग पूल वगैरह के लिए भी काफ़ी जगह छोड़ी है उन्होंने। तो ये भी होटल अच्छा बनेगा। इस दफ़ा हमने mall road जाने के लिए ये शॉर्टकट रास्ता अपनाया। जीपीओ चौक वाली साइड से नहीं गए, बस इस शॉर्टकट रास्ते की तरफ से आगे सीढ़ियाँ उतर के ना नीचे। तो फिर जब हम नीचे उतरे तो बिल्कुल उस जगह पे चले गए जहाँ पे बैंक है ना, हबीब बैंक, वहाँ पे चले गए। जीपीओ चौक की तरफ से नहीं गए, ये हमने शॉर्टकट रास्ता अपना लिया। थक बहुत गए थे क्योंकि हमने पार्क में काफ़ी टाइम स्पेंड किया था। तो बस जी आगे हम mall road. यहाँ पे भी एज़ यूजुअली जैसे जैसे शाम हो रही थी वैसे वैसे रश बढ़ता जा रहा था। मिनाहिल ने कहा मैंने मोशन राइड पे बैठना है मामा। फिर मिनाहिल को ये मैंने मोशन राइड लेके दी। तो अरफा को मैंने पहले ही बता दी कि अरफा ये बहुत ज़्यादा मतलब कि डेंजरस हो सकती है, आपको डर लगेगा। <laughs> ये देखिए मनाहिल क्या कर रही है, इसको डर लग रहा था। सबसे पहले इसने ली एडवेंचर वाली। एडवेंचर वाली में जो है ना ये डर रही थी, मतलब वो होती है इस तरह की, इतना रेल लग रहा होता है। तो जब वो ले ली तो उसके बाद कहती मामा मैंने हॉरर भी लेनी है, फिर हमने हॉरर भी ली। इतनी ज़्यादा नहीं थी, बस <laughs> बच्चों के हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा था। तो अरफा तो देख के हमें डर गई कि शुक्र है मैं नहीं ले रही। ये वीडियो भी अरफा ने बनाई है। बस जी उसके बाद हम लोगों ने ये मोशन राइड ली, पास ही ऑफिस था, वहाँ से हमने अपनी फैसलाबाद आने की टिकट्स बुक करवाई। और यहाँ पे हम लोग आगे मंतू खान। आज हमने कहा कि आज इधर डिनर करेंगे। खाना बहुत अच्छा था, टेस्ट बहुत ज़बरदस्त था, लेकिन बहुत एक्सपेंसिव है ये रेस्टोरेंट। इसलिए अगर किसी का बजट इतना नहीं है तो यहाँ पे बिल्कुल भी ना आए, क्योंकि हमें आइडिया नहीं था और ये रेस्टोरेंट मरी का काफ़ी एक्सपेंसिव है। बस जो खाना बच गया था वो हमने पैक करवा लिया। और खाने में हमने खाया था चिकन कढ़ाई थी, चिकन कबाब थे, रोस्ट था, टिक्का बारबेक्यू वगैरह ये मंगवाया था। इसके बाद हमने कहा कुछ मीठा हो जाए, फिर हम लोग स्वीट क्रीम चले गए, वहाँ पे हमने आइसक्रीम ली। इसके पास ही स्वीट क्रीम है और रात के टाइम पे इतना खूबसूरत लग रहा था ना mall road, लाइटिंग वाला बड़ा ही ज़बरदस्त लग रहा था। रात के टाइम के व्यू ही कुछ और होते हैं लाइटिंग शाइटिंग की वजह से ना, वरना मोस्टली हम लोग बस दिन टाइम आते हैं और शाम टाइम घर चले जाते हैं। जैसे जैसे शाम होती जा रही थी वैसे वैसे लोग आते जा रहे थे, रश बढ़ता जा रहा था। तो बस इसके बाद हम आगे स्वीट क्रीम, तो यहाँ की मतलब आइसक्रीम बहुत ज़्यादा मज़े की होती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी। फोर्टीन अगस्त की वजह से उन्होंने बड़ा अच्छा ज़बरदस्त डेकोरेट वगैरह भी किया हुआ था। फोर्टीन अगस्त तो खैर गुजर गई, <laughs> लेकिन अच्छी डेकोरेशन थी। तो मैंने और मिनाहिल ने जो है ना वो जो ऑर्डर की कौन वो थी चॉकलेट वाली। तो अरफा कहती मेरी ना जो कौन हो ना उसके ऊपर स्प्रिंकल भी हो, तो उसकी स्प्रिंकल वाली तो आई लेकिन उसके ऊपर चॉकलेट नहीं थी। तो अरफा का मूड सख्त ऑफ हो गया। वो कहती कि मैंने आपने मुझे ये क्यों मंगवा दी? मैंने कहा अरफा आपने खुद ही तो कहा था। कहती मेरी चॉकलेट वाली क्यों नहीं है। <laughs> तो बस जी बड़ा इंजॉय किया, बहुत अच्छा दिन गुजरा। उसके बाद हम वापसी के लिए बैठ के गाड़ी में, और रात के टाइम पे सफ़र करना बहुत अच्छा लग रहा था। मैंने अरफा बार बार कह रही थी कि जब हम वापस आते हैं, कहीं हम जाते हैं तो इतना टाइम लगता है, वापसी पे हम जल्दी से घर क्यों पहुंच जाते हैं मामा, हम क्यों इतनी जल्दी घर। अच्छा बड़ा लग रहा था ना रात के टाइम पे। और जब हम घर गए तो घर में जी लाइट गई हुई थी। घर जब हम पहुँचे तो वहाँ पे लाइट ही गई हुई थी।
ये देखिए इस तरह से इतना खूबसूरत लग रहा था, पहाड़ों में लाइटें ऑन थी और ऐसे लग रहा था सितारे ज़मीन पे आ गए हैं। ये यहाँ के वो हैं गेस्ट हाउस वगैरह। इधर एक पाकीज़ा, ये जो है ना पाकीज़ा गेस्ट हाउस, ये जान रैम्बो के भांजे का है। बड़ा ही खूबसूरत ये गेस्ट हाउस है। लाइटिंग वगैरह की हुई थी, वो मैंने थोड़ी थोड़ी सी <laughs> वीडियो बना ली, मैंने कहा चलो आपके साथ भी शेयर करूँगी। चलें जी, इधर ही हम घर पहुँच गए।